हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज मेरे पास क्या है? तो दोस्तों, आज मेरे पास है जैक फ्रूट। जैक फ्रूट जो है मेरे बच्चों को बहुत पसंद है एंड बहुत अच्छा टेस्टी भी होता है। पता है, इससे पहले ना हम इसे सिर्फ एज अ जैक फ्रूट खाते थे, बट जब से मैं मद्रास में आई हूँ ना, यहाँ पे मैंने एक फ्लेवर आइसक्रीम एंजॉय की है जो कि कमाल की बनती है। वो है ये jack fruit ice cream. Trust me, इतनी हेल्दी बनेगी, टेस्टी बनेगी एंड सबको पसंद आएगी। लाइक आपने वो चॉकलेट, मैंगो, स्ट्रॉबेरी सभी तरीके की आइसक्रीम डेफिनेटली इंजॉय की होगी, बट एक बार ये वाली रेसिपी ट्राई करना, आप इसके बायकॉट फैन हो जाओगे। तो चलो बातें करते हैं बाद में, इसे बनाना हम करते हैं शुरू।
तो दोस्तों, आज जो आइसक्रीम मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ना, वो बहुत डिफरेंट है। अगर आपके पास घर में कंडेंस मिल्क रखा हुआ है ना, तो आपको गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर कई बार होता है कि हम घर पे ही कंडेंस मिल्क बनाना चाहते हैं और मार्केट से नहीं लाना चाहते, तो फिर आपको ये वाला जो स्टेप है वो फॉलो करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे ना, हम कोई भारी तल वाली कढ़ाई ले लेंगे, उसमें हम डालेंगे एक कप दूध। यहाँ पे मैंने एक कप फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। उसके साथ ही मैंने इसमें डाला है एक कप मिल्क पाउडर। आप यहाँ पर मिल्क पाउडर भी ले सकते हैं, डेयरी वाइटनर भी ले सकते हैं, जो भी पॉसिबल हो आप वो ऐड कर लीजिए और धीमी आंच पर अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए। जब जब दूध हल्का ठंडा होगा ना, उसी स्टेज पर हम इसमें मिल्क पाउडर डाल देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, इसमें लम्स नहीं बनेंगे और अच्छा सा स्मूथ सा मिश्रण बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, मैंने इसको चलाते हुए पकाया है और ये जो मिश्रण है अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हैं पहले के कंपेयर में। तो अब हम इसमें डालेंगे शुगर। दोस्तों, मैं यहाँ पर जो है ना मिश्री का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। आप यहाँ पर नॉर्मल शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। जो मिश्री होती है ना कैंडी, उसको आप हल्का सा मिक्सी जार में चला लीजिए और वो आप इस्तेमाल कीजिए। शुगर के कंपेयर में वो काफ़ी अच्छा भी होता है एंड इससे मिठास भी बहुत अच्छी आती है। तो चार से पाँच बड़े चम्मच मैंने इसमें वो ऐड कर लिया। जब आप इसमें मिश्री का पाउडर डालेंगे ना, तो थोड़ा सा ये और लिक्विडिटी हो जाएगा। तो दो तीन मिनट के लिए हम इसे चलाते हुए कुक करेंगे और फिर हम गैस का फ्लेम बंद करके इस मिश्रण को पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे। जब ये रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाएगा ना, फिर हम इसे किसी भी बर्तन में रखकर, फ्रिज में रखकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जब भी आप चाहें। ये आपका होम मेड इंस्टेंट वाला कंडेंस मिल्क बन चुका है। जब भी आपका कोई भी मिठाई बनाने का या फिर आइसक्रीम कुल्फ़ी बनाने का मन करे तो आप उसमें वो यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं मेन रेसिपी पर। अगर आपके पास कंडेंस मिल्क है तो आपको गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना होगा ना, हमें यहाँ पर सबसे पहले लेने हैं जैक फ्रूट। जैक फ्रूट यहाँ पर मैंने दो पैकेट के करीब इस्तेमाल किए हैं और यहाँ पर आप देखिए हमें क्या करना है ना, पहले अच्छे से एक बार इन्हें वॉश कर लीजिएगा, फिर हम इनके बीज के साथ, बीज के ऊपर जो स्किन होती है ना, एक स्किन की लेयर होती है, वो भी ज़रूर निकालेंगे। आप देखिए बीज के साथ ही होती है उसकी ऊपर से कोटिंग, वो भी निकाल लीजिए और सभी जैक फ्रूट को जो है डीसीडेट कर लेंगे और फिर अब हम इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। दोस्तों ये वाला जो फ्रूट है ना, इसकी खुशबू इतनी कमाल की होती है और इसका जो टेस्ट है ना एकदम हटके है। जब मैंने पहली बार इसकी आइसक्रीम मद्रास में खाई थी ना, मुझे एडिक्शन हो गया था इसका, मैं बार बार इसे खा रही थी, इतनी कमाल की बनती है। तो मैंने सोचा भाई इस रेसिपी को तो ज़रूर शेयर करना है आप लोगों के साथ। अब हमने यहाँ पर देखिए जो कंडेंस मिल्क था ना, मैंने सुबह ही बना लिया था क्योंकि आज मुझे ये कुल्फ़ी आइसक्रीम बनानी थी। अब ये ठंडा हो चुका है, गाढ़ा हो चुका है, तो चलिए इसका इस्तेमाल करते हैं। आप कोई भी बड़ा सा मिक्सर या फिर ब्लेंडर जार ले लीजिए, उसमें हम सबसे पहले हमारे जो ये चॉप किए हुए जैक फ्रूट है ना, वो डाल देंगे। दोस्तों अगर मैं नंबर्स में काउंट करूँ ना तो 12 से 15 नंबर्स मतलब पीसेस मैंने यहाँ पर जैक फ्रूट ले लिए हैं और उनके बाद उनको डीसीड करके इस्तेमाल किया है। आपको बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। उसके बाद हमने इसमें डाली है एक कटोरी मलाई। दोस्तों अगर आपके पास घर में दूध की कलेक्ट की हुई मलाई है ना, तो आप वो यूज़ कर लीजिए। अगर वो नहीं है तो आप अमूल की फ़्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कोई भी फ्रेश क्रीम आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। वैसे अक्सर औरतें जो दूध की मलाई होती है वो कलेक्ट कर लेती हैं, तो उससे ये वाली रेसिपी बहुत ही परफेक्टली बन जाएगी। अब इन दोनों चीज़ों को एकदम स्मूथली ब्लेंड कर लिया, एकदम परफेक्ट स्मूथ सा टेक्सचर हो जाना चाहिए। उसके बाद अभी हमारा होममेड कंडेंस मिल्क हम इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों जब हमने कंडेंस मिल्क बनाया था तब हमने उसमें मिठास ऐड कर ली थी और जो ये जैक फ्रूट होता है ना, इसमें नेचुरली अपनी एक बहुत अच्छी सी मिठास होती है। तो अब बस कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे और सिर्फ तीन चीज़ों से अगर आप देखें तो सिर्फ तीन चीज़ों से ऐसी आइसक्रीम बनेगी ना, आपका दिल खुश हो जाएगा। आप यहाँ पर इसे आइसक्रीम मतलब सेट कर सकते हैं किसी भी डब्बे में एज अ आइसक्रीम, या फिर आप इसे कुल्फ़ी मोल्ड में भी सेट करेंगे ना तो भी बच्चों को बहुत पसंद आएगी। आप यहाँ पर इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी, रिच एंड सॉफ्ट है। बस अब कुछ नहीं करना, आप इसे किसी भी डब्बे में सेट कर लीजिए, पूरी रात भर रख लीजिए, अच्छे से ये ठंडी एंड चिल्ड हो जाएगी। उसके बाद आप इसे सर्व करें। आम की जो आइसक्रीम होती है ना, जो मैंगो आइसक्रीम होती है, वो बच्चों को बहुत पसंद आती है। बट आप ये वाला ट्राई कीजिएगा फ्रूट ट्रस्ट में, बच्चे इसके दीवाने हो जाएंगे। मेरी तो ये ऑल टाइम फेवरेट है, इसे बनाना भी आसान है और आपने देखा बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इसे बना लिया। अब बस मैंने यहाँ पर रख लिया है इसे फ्रीज़र में सेट होने के लिए। कल सुबह मैं आपको इसे सर्व करके दिखाऊंगी कि कैसी ये सेट होकर तैयार हुई है। अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर 12 से 15 घंटे के लिए इसे फ्रीज़र में छोड़ दिया था अब ये परफेक्टली सेट हो चुकी है, मुझसे तो वेट ही नहीं हो रहा। सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव पता है क्या है? इस आइसक्रीम की खुशबू। ये आपको अपनी तरफ खींचेगी दोस्तों, ये इतनी कमाल की बनती है। और ये देखिए, मैंने बस इसे थोड़ी देर के लिए रख दिया था लाइट्स में, तो थोड़ी सॉफ्ट भी होने लगी। इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही क्रीमी, रिच एंड सॉफ्ट होता है, सबको पसंद आएगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और उससे पहले ना मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि क्या आपने ये वाली आइसक्रीम पहले कभी खाई है या फिर बनाई है। जो भी आपका एक्सपीरियंस एंड ओपिनियन हो वो आप कमेंट बॉक्स में शेयर करना। अब भाई मैंने तो यहाँ पर कर ली है इसे सर्व। इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से पिस्ताशियो चॉप किए हुए और आप इसे एंजॉय कीजिए। अगर यहाँ तक वीडियो देखी है तो वीडियो पसंद आई होगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मिलूंगी। बाय।